बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा Interest Rate का टॉपिक चल रहा है और उसमें हमने types of credit credit market instruments को भी डिस्कस कर लिया और यील्ड टू मैच्योरिटी को भी समझ लिया। अब चूंकि yield to maturity appropriate measure है Interest Rate का, तो यहाँ पे ये समझना ज़रूरी है कि जो एसेट है उसके ऊपर जो Interest Rate होता है वो वाहिद रिटर्न नहीं है, यानी कि एसेट का रिटर्न Interest Rate के अलावा भी हो सकता है। इसका मतलब है कि Rate of Return में और Interest Rate में डिफरेंस होता है। You can't say interest rate is rate of return, ये बात याद रखिएगा। मैं अगर पीछे कहीं Rate of Return को Interest Rate के इक्वल कर रहा था या कहीं उसकी जगह बोलता था, तो ये याद रखें कि अगर आपकी अजम्पशन हो जाए, जैसे आगे यहाँ पे भी एक केस आएगा, एक पर्टिकुलर केस में Rate of Return और Interest Rate आपस में इक्वल हो सकते हैं, लेकिन जनरली ये दोनों डिफरेंट होते हैं। तो चूंकि वहाँ तक हमने ये टॉपिक डिस्कस नहीं किया था तो मैं उसको Rate of Return या Interest Rate कह देता था, लेकिन अब जबकि हम ये टॉपिक डिस्कस कर रहे हैं और ये बड़ा क्लियरली बता रहे हैं कि Rate of Return और चीज़ है, Interest Rate उससे डिफरेंट है, यानी कि Interest Rate और rate of return hundred percent match नहीं करते, डिफरेंट हो सकते हैं। किसी खास केस में इक्वल भी हो सकते हैं, लेकिन जनरली इक्वल नहीं होते। तो अब आपको ये पता है कि अगर आप कोई बॉन्ड ही खरीदते हैं या कोई इन्वेस्टमेंट करते हैं या कोई एसेट परचेज करते हैं तो उसका रिटर्न सिर्फ Interest Rate का रिटर्न होता है? नहीं, बल्कि आपको ये भी पता है कि जो उसकी अमाउंट है बॉन्ड की या किसी एसेट की या किसी सिक्योरिटी की, उसमें से एक तो आपको इंटरेस्ट पेमेंट मिलता है, प्लस जो उसकी प्राइस है वो भी तो चेंज हो सकती है। जब प्राइस चेंज हो सकती है तो प्राइस चेंज का भी तो एक रिटर्न होता है। इसका मतलब यह है कि एसेट के ऊपर एक रिटर्न तो है इंटरेस्ट, मसलन बॉन्ड्स के ऊपर Interest Rate के हिसाब से आपको एक रिटर्न मिलता है, यानी कि इंटरेस्ट मिलता है, वो तो हो गया Interest Rate, वो तो हो गया एक रिटर्न का रेट। लेकिन Rate of Return सिर्फ Interest Rate नहीं है, बल्कि अगर आप बॉन्ड को मार्केट में सेल करें और उसकी प्राइस वो ना हो जिस पे आपने परचेज किया था, तो इसका मतलब यह है कि अगर प्राइस उससे ज़्यादा हो गई तो आपको एक गेन हो जाएगा, अगर प्राइस उससे कम हुई तो आपको लॉस हो जाएगा। लेकिन पॉइंट यह है कि जो Rate of Return है वो अकेला Interest Rate नहीं है, बल्कि उसमें प्राइस या गेन या प्राइस लॉस, ये दोनों उसमें से उसमें ऐड करने पड़ेंगे। जाहिर है प्राइस लॉस ऐड करेंगे तो एक्चुअली वो सब्ट्रैक्ट ही होगा। इसका मतलब ये है कि जो रिटर्न है आर, जो कि हमारी इक्वेशन में लिखा हुआ है return R, that is equal to equal to C which is coupon payment, यानी कि आप इसे इंटरेस्ट पेमेंट्स कह लें, plus P T plus one minus P T, यानी कि उस बॉन्ड की जो price T plus one next period में है माइनस पी टी, यानी कि टाइम पीरियड टी में जब जो उसकी प्राइस है जितने पे वो खरीदा गया था, ये डिफरेंस उस कूपन पेमेंट में ऐड करेंगे और फिर टोटल को डिवाइड करेंगे इसकी करंट प्राइस पे, यानी कि टी पीरियड में उसकी प्राइस पे, तो उस केस में ये टोटल रिटर्न निकलेगा। इसका मतलब यह है कि Rate of Return जो है वो Interest Rate के इक्वल हो तो सकता है या कूपन पेमेंट की इक्वल, लेकिन वो एक्चुअली या यील्ड टू मैच्योरिटी की इक्वल, लेकिन हंड्रेड परसेंट उसकी इक्वल नहीं होता, क्योंकि वो इक्वल सिर्फ उस पर्टिकुलर केस में होगा जब पी टी प्लस वन और पी टी सेम हो, इन दोनों की प्राइस सेम हो। इसका मतलब ये है कि अगर आर की यही वैल्यू है रिटर्न की कि कूपन पेमेंट या आप इसे इंटरेस्ट पेमेंट्स कह लें plus P T plus one minus P T divided by P T, तो इसका मतलब यह है कि यहाँ से हम पी टी को जो ब्रैकेट के अंदर दो टर्म्स हैं, एक P T plus one minus P T की एक टर्म है और सी की दूसरी टर्म है, इन दोनों के ऊपर अलग अलग डिवाइड करेंगे। अच्छा, याद रखें जब आप उसे प्राइस पे डिवाइड करते हैं, ये प्राइस ऑफ बॉन्ड है, तो इसका मतलब है वो रिलेटिव फॉर्म में कूपन पेमेंट भी निकल आएगा, रिलेटिव फॉर्म में प्राइस गेन या लॉस भी निकल आएगा। तो ये जो सी ओवर पी टी है इसको हम कहते हैं आई सी। आई सी का मतलब है करंट यील्ड है, यानी कि करंट इंटरेस्ट या करंट यील्ड, या इसको वो यील्ड टू मैच्योरिटी के कॉन्टेक्स्ट में से करंट यील्ड कह रहे हैं। ठीक हो गया। तो आई सी तो हो गया current yield plus P T plus one minus P T divided by P T क्या है, this is growth rate of price of bond, इसलिए इसको लिखा है जी, यानी कि ये कैपिट ये बॉन्ड के ऊपर गेन होगा प्राइस की टर्म में या लॉस होगा, ये दोनों पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं। अब हम देखते हैं कि जो हमारा Rate of Return और Interest Rate है, इनके जो आपस में रिलेशनशिप है इसके बारे में कुछ फैक्ट्स हैं, वो हम डिस्कस कर लेते हैं। उनमें से पहला फैक्ट ये है कि rate of return and initial yield to maturity are same if time to maturity is same as holding period of bond. इसका मतलब आपने एक बॉन्ड खरीदा और होल्डिंग पीरियड से मुराद आप एक साल के लिए उसे अपने पास रखना चाहते हैं। अब अगर उस बॉन्ड की कुल मैच्योरिटी ही एक साल की है, यानी कि एक साल बाद बॉन्ड वैसे ही मैच्योर हो जाएगा, तो फिर उसकी प्राइस पे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि मैच्योरिटी वाली प्राइस तो पहले से डिसाइडेड होती है। जो प्राइस चेंज होती है वो तो ये होती है कि अगर दो साल की मैच्योरिटी का बॉन्ड है और साल बाद आप चेंज करना चाहें तो साल बाद चूंकि वो मैच्योर तो हुआ नहीं, आप किसी और बंदे को मार्केट में बेच रहे हैं, तो वो प्राइस वो नहीं लगेगी जितने में आपने खरीदा या जितने में आपका वापस होना है फर्म को, वो प्राइस डिफरेंट हो सकती है। तो याद रखें अगर मैच्योरिटी टाइम और आपका होल्डिंग पीरियड दोनों मैच कर जाएं तो फिर प्राइस गेन लॉस वाला कॉन्सेप्ट ही खत्म हो जाएगा, फिर Interest Rate ही आपका Rate of Return भी होगा। दूसरी बात, अगर आपका टाइम टू मैच्योरिटी जो है वो ज़्यादा लंबा है होल्डिंग पीरियड से, तो उस केस में यानी कि आपका होल्डिंग पीरियड वन ईयर है जबकि time to maturity two year, three year, five year है, तो फिर आप तो अपने होल्डिंग पीरियड के बाद बॉन्ड बेच देंगे ना, तो चूंकि बॉन्ड की मैच्योरिटी टाइम नहीं आया तो आप सेकेंडरी मार्केट में बेचेंगे, किसी और बंदे को बेचेंगे, उस फर्म को नहीं जाके देंगे जिसका ये बॉन्ड है। तो चूंकि आप किसी और को बेच रहे हैं तो वो उस प्राइस पे तो नहीं खरीदेगा जिस पे आपने खरीदा है, उसकी प्राइस चेंज हो सकती है। तो इसका मतलब है टाइम टू मैच्योरिटी अगर होल्डिंग पीरियड से ज़्यादा होगा तो उस सूरत में बॉन्ड के ऊपर रिटर्न का गेन या लॉस हो सकता है।
इसी तरीके से एक बात और ये है कि time to maturity is positive related to price change in response to interest rate change. आपको पता है कि ये हमने पहले कई दफा पढ़ा है कि Interest Rate जब चेंज होता है तो बॉन्ड की प्राइस चेंज हो जाती है। अब ये चेंज तो होती है, Interest Rate चेंज होता है तो बॉन्ड की प्राइस चेंज हो गई, लेकिन ये जो प्राइस का चेंज होना है Interest Rate के चेंज होने के रिस्पांस में, ये खुद डिपेंड करता है कि टाइम टू मैच्योरिटी कितना है। पॉजिटिवली रिलेटेड का ये मतलब है कि जितना टाइम टू मैच्योरिटी ज्यादा होगा इतना Interest Rate चेंज होने का इफेक्ट प्राइस ऑफ बॉन्ड पे ज्यादा पड़ेगा। फॉर एग्जाम्पल, अगर एक बॉन्ड की मैच्योरिटी में से एक दिन रह गया है और उस दिन मार्केट में Interest Rate बढ़ जाए, तो हमने पढ़ा हुआ है कि Interest Rate बढ़ने से बॉन्ड की प्राइस कम हो जाती है, लेकिन बॉन्ड की मैच्योरिटी में से एक दिन रह गया, बॉन्ड की प्राइस कम नहीं होगी। क्यों? क्योंकि कल तो ये मैच्योर हो जाना है और आपको एक्चुअल अमाउंट मिल जानी है, तो एक दिन के लिए अगर उसकी प्राइस कम भी होगी तो इतना मार्जिनली कम होगी कि वो सिर्फ एक दिन के Interest Rate के डिफरेंशियल को शो करेगी। इसका मतलब यह है जितना टाइम टू मैच्योरिटी ज्यादा होगा उतना Interest Rate के रिस्पांस में बॉन्ड की प्राइसेस ज्यादा चेंज होंगी। तो एक चीज यहां पे और भी क्लियर कर लें कि जो Rate of Return है इट कैन बी नेगेटिव. जो इंटरेस्ट पेमेंट्स होती हैं वो तो नेगेटिव नहीं होती, उसके ऊपर तो आपको कुछ ना कुछ नॉमिनल टर्म्स में कुछ ना कुछ मिलता है, लेकिन Rate of Return नेगेटिव भी हो सकता है। किस केस में? अगर टाइम टू मैच्योरिटी बहुत ज्यादा है और Interest Rate चेंज हो गया, मसलन Interest Rate बढ़ गया, तो Interest Rate बढ़ने से बॉन्ड की प्राइस गिर जाएगी। वो इतनी ज्यादा गिर सकती है कि जो आपको बॉन्ड के ऊपर रिटर्न मिल रहा है इंटरेस्ट की फॉर्म में, उसके मुकाबले में जो प्राइस बॉन्ड की कम हो गई है और आपको लॉस हो गया है, वो लॉस उस इंटरेस्ट वाले बेनिफिट से भी ज्यादा है। तो नेट रिटर्न जो है या टोटल रिटर्न वो नेगेटिव हो जाएगा। यहां पे एक टॉपिक जो कि एक्चुअली आगे बड़ी डिटेल में हम डिस्कस करेंगे, लेकिन यहां पे उसको जस्ट इंट्रोड्यूस करवाता जाऊं, Interest Rate रिस्क। चूंकि Interest Rate चेंज होने की वजह से बॉन्ड की प्राइसेस चेंज होती हैं, और अगर time to maturity holding period से ज्यादा हो तो Interest Rate चेंज होने से अक्सर बॉन्ड की प्राइसेस चेंज होती रहेंगी, और बॉन्ड की प्राइसेस चेंज होने से बॉन्ड होल्डर को लॉस हो सकता है। तो चूंकि लॉस हो सकता है तो रिस्क है। हालांकि बॉन्ड के ऊपर इंटरेस्ट तो फिक्स मिलता है, लेकिन बॉन्ड की प्राइस चेंज होने का रिस्क है, और चूंकि वो रिस्क Interest Rate चेंज होने की वजह से है, इस वजह से उसे कहते हैं Interest Rate रिस्क। तो Interest Rate रिस्क का मतलब ये नहीं कि Interest Rate चेंज हो जाएगा बॉन्ड के ऊपर, बॉन्ड के ऊपर Interest Rate फिक्स है, मार्केट का Interest Rate चेंज होगा जिससे बॉन्ड की प्राइस चेंज होगी, तो बॉन्ड के ऊपर लॉस हो सकता है, इसलिए हम कहते हैं ये Interest Rate रिस्क है। Thank you.